Hello friends and my student, Pharmaceutical Quality Assurance BP606T के अपडेटेड वीडियो सीरीज में इस वीडियो में हम लोग यूनिट वन में क्वालिटी By Design में क्वालिटी By Design QBD के टूल्स के बारे में बात करेंगे। इस वीडियो में हम लोग क्वालिटी By Design को इस्टेब्लिश करने के कौन-कौन से हमारे टूल्स होते हैं उसको आसान तरीके से समझने की कोशिश करेंगे। मेरा नाम है डॉक्टर महंताब सिंह। तो चलिए शुरू करते हैं। तो अगर हम लोग क्वालिटी By Design QbD के बारे में बात करते हैं तो इसके लास्ट वीडियो में हम लोगों ने क्वालिटी By Design की क्या डेफिनेशन है उसके बारे में बात कर लिया था। फार्मास्यूटिकल क्वालिटी By Design के क्या-क्या ऑब्जेक्टिव्स होते हैं उसके बारे में हम लोगों ने बात कर लिया था। क्वालिटी By Design के क्या-क्या हमारे एडवांटेज हैं, बेनिफिट्स हैं उसके बारे में बात कर लिया था। और क्वालिटी By Design के जो हमारे की एलिमेंट्स हैं उनके बारे में हम लोग लास्ट वीडियो में बात कर चुके हैं। तो वो वीडियो अगर आपसे मिस हो गया है तो उसकी लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ पर जाके आप उसको भी देख सकते हैं। इस वीडियो में हम लोग जो हमारा क्वालिटी By Design है उसके कौन-कौन से टूल्स होते हैं जिसके थ्रू हम लोग अपने ऑर्गेनाइजेशन में क्वालिटी By Design को इस्टेब्लिश करते हैं उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो अगर हम लोग सिंपली यहाँ पे बात करें कि क्वालिटी By Design basically क्या होता है, तो हमारी प्रोसेस को अगर हम लोग इस तरीके से डिज़ाइन करें कि उससे जो प्रोडक्ट फॉर्म हो वो एक क्वालिटी प्रोडक्ट हो, उसी को हम लोग बेसिकली क्वालिटी By Design के नाम से इंडिकेट करते हैं। तो जब हम लोग हमारी जो भी अलग-अलग प्रोसेस है उनको हम लोग इस तरीके से बनाते हैं कि उससे एक क्वालिटी प्रोडक्ट फॉर्म होता है, तो उसी को हम लोग बेसिकली क्वालिटी By Design के नाम से इंडिकेट करते हैं। तो आइए अगर हम लोग इसके टूल्स के बारे में बात करते हैं तो इसका जो सबसे पहला टूल है वो है डिज़ाइन ऑफ एक्सपेरिमेंट, जिसको हम लोग डीओई के नाम से इंडिकेट करते हैं। इसका जो दूसरा टूल है वो हमारा रिस्क असेसमेंट कहलाता है और इसका जो तीसरा टूल है उसको हम लोग प्रोसेस एनालिटिकल टेक्नोलॉजी पैट के नाम से इंडिकेट करते हैं। तो इस वीडियो में एक एक करके इन तीनों के बारे में हम लोग बात करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग जो डिज़ाइन ऑफ एक्सपेरिमेंट है उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो अगर आसान तरीके से कहें तो जब भी हमें अपना जो कोई भी प्रोसेस है उसको अच्छे से डिज़ाइन करना होता है तो फिर हम लोग सबसे पहले, अ, उस, उस प्रोसेस को के ऊपर काफ़ी सारे एक्सपेरिमेंट करते हैं और उस एक्सपेरिमेंट के थ्रू हम लोग जो भी हमारा वहाँ पे बेस्ट डिज़ाइन है जिससे हमें अपना जो प्री डिफाइंड स्पेसिफिकेशन है, क्वालिटी है वो प्रोडक्ट में बिल्ट होते हुए देखने को मिल रही है, उस डिज़ाइन को हम लोग बेसिकली चूज़ करते हैं। तो उसके पहले हम लोग क्या करते हैं, हम लोग वहाँ पे अलग-अलग एक्सपेरिमेंट को सिंपली परफॉर्म करते हैं और इसी को हम लोग डिज़ाइन ऑफ एक्सपेरिमेंट के नाम से इंडिकेट करते हैं। तो अगर हम लोग डिज़ाइन ऑफ एक्सपेरिमेंट क्या होता है इसको देखें तो जो हमारा डिज़ाइन ऑफ एक्सपेरिमेंट डीओई है is structured organised methods for determining relationship between the factors affecting a process and response of that process. तो यहाँ पे, अ, जो डिज़ाइन ऑफ एक्सपेरिमेंट है ये एक हमारा स्ट्रक्चर्ड और ऑर्गेनाइज्ड मेथड होता है जिसमें हम लोग हमारे प्रोसेस को कौन-कौन से फैक्टर्स अफेक्ट कर रहे हैं उसके बीच में और हमारी प्रोसेस पे उसका क्या रिस्पॉन्स आ रहा है उसके बीच में हम लोग एक जो रिलेशनशिप है उसको सिंपली डिटरमाइन करते हैं और यही हमारा डिज़ाइन ऑफ एक्सपेरिमेंट सिंपली कहलाता है। तो लाइक अगर एक सिंपल एग्जांपल लूँ कि अगर हम लोग अपने प्रोडक्ट के लिए जो ड्राइंग की प्रोसेस है उसको अगर हमें डिज़ाइन करना है तो हम लोग क्या करेंगे कि हमें तो आइडिया इस प्लेस पे स्टार्टिंग में नहीं होता है, क्योंकि हम लोग ड्राइंग को अगर फर्स्ट टाइम कर रहे हैं तो क्या होगा कि हमें किस टेम्परेचर पे और कितनी देर तक अपने प्रोडक्ट को ड्राई करना है जिससे कि जो हमें रिक्वायर्ड ड्राइंग है वो अपने प्रोडक्ट में प्राप्त हो जाए। तो इसका हमें पहले तो आइडिया नहीं होता है। तो हम लोग क्या करते हैं कि वहाँ पे अलग-अलग जो टेम्परेचर है उसके ऊपर अपने प्रोडक्ट को अलग-अलग टाइम तक के लिए प्लेस करते हैं और बीच-बीच में जो सैम्पलिंग है वो करते रहते हैं। और फिर हम लोग यहाँ पे देखते हैं कि वो कौन सा बेस्ट टेम्परेचर है जिसके ऊपर हमारा प्रोडक्ट ख़राब भी नहीं होता है और साथ-साथ में हमें जल्दी से ड्राई होते हुए देखने को मिलता है। और इससे फिर हम लोग कह सकते हैं बेस्ट जो ड्राइंग का डिज़ाइन है उसको सिंपली यहाँ पे इस्टेब्लिश कर लेते हैं। तो इस, इस प्रोसेस को हम लोग डिज़ाइन ऑफ एक्सपेरिमेंट के नाम से इंडिकेट करते हैं। तो आइए हम लोग जो डिज़ाइन ऑफ एक्सपेरिमेंट है उसको कैसे करते हैं, उसकी क्या मेथडोलॉजी है उसके बारे में बात कर लेते हैं। हाँ, तो अगर हम लोग डिज़ाइन ऑफ एक्सपेरिमेंट की मेथडोलॉजी के बारे में बात करते हैं कि आखिर हम लोग डिज़ाइन ऑफ एक्सपेरिमेंट को किस तरीके से परफॉर्म करते हैं, तो यहाँ पे सबसे पहले जो पहला स्टेप है वो है चूज़ एक्सपेरिमेंटल डिज़ाइन। सबसे पहले हम लोग अपना एक्सपेरिमेंटल डिज़ाइन हमें किस तरीके से प्रोसेस को करना है उसको सिंपली चूज़ करते हैं। लाइक यहाँ पे एक सिंपल एग्जाम्पल को लेकर के मैं पूरे कॉन्सेप्ट को आपको समझाने की कोशिश करूँगा कि अगर हमें जो ड्राइंग की प्रोसेस है उसको अगर डिज़ाइन करना है तो सबसे पहले हमें क्या चूज़ करना होगा। सबसे पहले हमें ये चूज़ करना है कि हमें किस इक्विपमेंट के थ्रू अपने प्रोडक्ट को यहाँ पे ड्राई करना है। हमें ट्रे ड्रायर यूज़ करना है, ड्रम ड्रायर यूज़ करना है या फ्लूडाइज बेड ड्रायर को यूज़ करना है। तो सबसे पहले हम लोग अपना जो डिज़ाइन का एक्सपेरिमेंट है उसको यहाँ पे चूज़ करते हैं। तो जब भी हम इसको अगर यहाँ पे चूज़ कर लेते हैं, यहाँ पे मान लेते हैं कि हमने ये चूज़ कर लिया कि फ्लूडाइज बेड ड्रायर को हम लोग ड्राइंग के लिए यूज़ करेंगे। अब हम लोग अगले स्टेप में क्या करेंगे, अगला स्टेप है हमारा कंडक्ट रैंडमाइज्ड एक्सपेरिमेंट। अब हम लोग यहाँ पे जो रैंडमाइज्ड एक्सपेरिमेंट है वो करेंगे, मतलब कि हम लोग अलग-अलग टेम्परेचर पे और अलग-अलग जो फ्लूइड का फ्लो रेट है उसके ऊपर हम लोग अपनी प्रोसेस को कैरी आउट करेंगे। तो इस तरीके से जब हम लोग अलग-अलग टेम्परेचर और फ्लो रेट को, फ्लूइड के फ्लो रेट को फ्लूडाइज्ड बेड ड्रायर में जब हम लोग यूज़ करेंगे तो उससे फिर हमारे हर एक जो हमारा टेम्परेचर है और फ्लूइड के फ्लो की स्पीड है उस पर जो डाटा हमें मिलेगा उसको सिंपली हम लोग यहाँ पे एनालाइज करेंगे। तो जब हम लोग ड्राइंग की प्रोसेस को स्टार्ट करेंगे तो हर एक टेम्परेचर पे एक निश्चित अंतराल पे हम लोग सैंपल को लेंगे और वहाँ पे हमारे प्रोडक्ट के अंदर के मॉइस्चर कंटेंट को हम लोग सिंपली डिटरमाइन करेंगे। और फिर हम लोग जब पूरे एक्सपेरिमेंट हमारे हो जाएँगे उसके बाद में हम लोग अपने डाटा की जो एनालिसिस है वो यहाँ पे करेंगे। और फिर हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, create that is called the multi dimensional surface model को हम लोग सिंपली यहाँ पे क्रिएट करेंगे और आइडेंटिफाई करेंगे कि वो बेस्ट टेम्परेचर और flow rate, fluid flow rate हमारा क्या है जिसके ऊपर हमारा प्रोडक्ट जल्दी से भी ड्राई होते हुए देखने को मिलता है और साथ-साथ में हमारा प्रोडक्ट हमें ख़राब भी होते हुए देखने को प्राप्त नहीं होता है। अगर हम लोग हाई टेम्परेचर पे अपने प्रोडक्ट को रखेंगे तो हो सकता है कि हमारे वो कंपोनेंट जो कि थर्मोलबाइल हैं, हीट के कॉन्टेक्ट में आने से ख़राब हो सकते हैं, वो उस पर ख़राब भी हो सकते हैं। और अगर काफ़ी कम टेम्परेचर पे हम लोग हीट करेंगे तो उसमें हमें अपना जो ड्राइंग का टाइम है वो ज़्यादा देखने को मिलेगा। तो वो हमारा ड्राइंग का टेम्परेचर और फ्लो रेट जिसके ऊपर हमारा प्रोडक्ट बिना ख़राब हुए और जल्दी से ड्राई हो जाता है, वो उसको हम लोग यहाँ पे सिंपली चूज़ कर लेंगे हमारा जो डिज़ाइन ऑफ एक्सपेरिमेंट है उसकी जो मेथडोलॉजी है उसके थ्रू। अब आइए अगर हम लोग यहाँ पे बात करते हैं तो जो हमारा डिज़ाइन ऑफ एक्सपेरिमेंट है वो हमें और क्या-क्या चीज़ें बताता है। तो ये हमें ये बताता है कि जो इनपुट फैक्टर्स हमारे हैं और उसका आउटपुट रिस्पॉन्स है उसके बीच में क्या रिलेशनशिप है, उसको भी डिज़ाइन ऑफ एक्सपेरिमेंट हमारा रिलीव, रिवील करते हुए हमें देखने को प्राप्त होता है। तो जो अगर हम लोग ड्राइंग की प्रोसेस को ही लें तो इनपुट फैक्टर हमारे क्या-क्या हो गए, हम, हम जो हीट सप्लाई कर रहे हैं वो इनपुट फैक्टर हो गया, हमारा जो फ्लूइड का फ्लो रेट है वो ही हमारा इनपुट फैक्टर हो गया, और उसका जो आउटपुट रिस्पॉन्स है मतलब हमारा प्रोडक्ट कितनी जल्दी ड्राई हो रहा है, इन दोनों के बीच का जो रिलेशनशिप है वो हमें यहाँ पे डिज़ाइन ऑफ एक्सपेरिमेंट हमें रिवील करते हुए बताते हुए देखने को मिलता है। अब अगर हम लोग यहाँ पे बात करते हैं तो इसमें हम लोग जो हमारा सीरीज ऑफ स्ट्रक्चर टेस्ट है उनको बेसिकली हम लोग इस प्लेस पे डिज़ाइन करते हैं और फिर उसमें जो हमारे प्लान्ड चेंज हैं उनको हम लोग इस प्लेस पे अपनी प्रोसेस में जो है कैरी आउट करते हैं। और फिर हम लोग क्या करते हैं कि उसका जो हमने प्लान चेंज किए हैं, हमारे जो वेरिएबल्स हैं या प्रोसेस है या सिस्टम्स है जो उसमें जो हम लोगों ने प्लान चेंज किया है उसका हमारे प्री डिफाइंड जो आउटपुट है, जो हमें जो जिस तरीके का प्रोडक्ट चाहिए उसके ऊपर उसका क्या इफ़ेक्ट आ रहा है उसको हम लोग सिंपली इसके थ्रू असेस करते हैं। तो हम लोग आसान तरीके से यहाँ पे कर कह सकते हैं कि हम लोग यहाँ पे जो हमारे एक सीरीज ऑफ स्ट्रक्चर टेस्ट है वो इस प्लेस पे करते हैं। लाइक अगर फिर से ड्राइंग की प्रोसेस को लूँ तो फिर हम लोग क्या करते हैं, अलग-अलग टेम्परेचर पे अपने जो प्रोडक्ट है उसको जब हम लोग ड्राई करते हैं तो वो हमारा सीरीज ऑफ स्ट्रक्चर टेस्ट यहाँ पे इस प्लेस पे कहलाता है। और उसमें हम लोग अपने अनुसार प्लान जो चेंज है वो करते हैं। मीन्स हम लोगों ने एक बार जो टेम्परेचर है उसको लिया 60 डिग्री सेंटीग्रेड, दूसरी बार 70 लिया, तीसरी बार 80 लिया, उसके बाद हमने 90 लिया, 100 लिया, 110 लिया, इस तरीके से प्लांट चेंज हम लोगों ने उस प्लेस पे किया जो हमारे इनपुट वेरिएबल हैं और जो हमारा जो सिस्टम है उसमें, और उस चेंज का हमारे प्री डिफाइंड आउटपुट पे क्या रिस्पॉन्स आ रहा है उसको ही हम लोग बेसिकली डिज़ाइन ऑफ एक्सपेरिमेंट में यहाँ पे असेस करते हैं। और जब उसको हम लोग असेस करते हैं तो फिर हम लोग बता सकते हैं कि वो कौन सा बेस्ट हमारा टेम्परेचर है, फ्लो रेट है, जिसके ऊपर हमारा प्रोडक्ट हमें अच्छे से ड्राई होते हुए देखने को मिल रहा है। उसके बाद में अगर हम लोग बात करते हैं तो जो हमारा डिज़ाइन ऑफ एक्सपेरिमेंट है, ये एक हमारा काफ़ी इंपॉर्टेंट फॉर्मल वे होता है जिससे हम लोग जो हमारी इंफॉर्मेशन गेन्ड है उसको मैक्सिमाइज कर सकते हैं और साथ-साथ में जो हमारा रिसोर्स की रिक्वायरमेंट है उसको सिंपली हम लोग मिनिमाइज कर सकते हैं। तो आसान तरीके से कहें तो जब हम लोग यहाँ पे रैंडमाइज जो एक्सपेरिमेंट है वो करते हैं तो उससे हमें अपने जो प्रोसेस है उसके बारे में ज़्यादा से ज़्यादा इंफॉर्मेशन हमें मिलते हुए देखने को मिलती है और साथ-साथ में उसमें हमारा जो रिसोर्स है वो भी हमें कम यूज़ होते हुए हमें देखने को मिलता है। जब हम लोग अच्छे से अपनी प्रोसेस को डिज़ाइन कर लेते हैं तो फिर हमें कोई एक्सपेरिमेंट करने की आवश्यकता नहीं होती। हमें जब पता हो गया कि इस टेम्परेचर पे, इस फ्लो रेट पे इतनी देर में हमारा प्रोडक्ट ड्राई हो जाएगा, तो फिर हम लोग उसको उस प्लेस पे प्लेस कर देते हैं, वो टेम्परेचर सेट कर देंगे, वो फ्ले फ्लो रेट को हम लोग सेट कर देंगे और उतने टाइम तक के लिए प्रोडक्ट को छोड़ देंगे। उसके बाद में जब प्रोडक्ट निकलेगा तो वो हमें कम्प्लीटली ड्राई प्रोडक्ट होते हुए देखने को प्राप्त होगा। तो इस तरीके से हमारा जो है डिज़ाइन ऑफ एक्सपेरिमेंट उसको सबसे पहले हम लोग परफॉर्म करते हैं। उसके बाद में जो इसका हमारा दूसरा टूल है वो कहलाता है रिस्क असेसमेंट। जो रिस्क का आकलन है उसके नाम से इंडिकेट करते हैं। तो अगर हम लोग रिस्क को देखें कि आखिर रिस्क क्या होता है, तो हमारे जो भी हम कर रहे हैं उसमें कुछ खराबी होने को या उसकी उसमें फेल्योर होने को हम लोग बेसिकली रिस्क के नाम से इंडिकेट करते हैं। तो अगर हम लोग सिंपली यहाँ पे देखें तो रिस्क क्या है, risk is defined as the combination of probability of occurrence of harm and severity of that harm is called risk. तो यहाँ पे हम लोग सिंपली कह सकते हैं कि जो हमारा रिस्क है वो क्या है कि हमारा जो प्रोसेस है उसमें किसी भी प्रकार का हार्म होने की जो प्रोबेबिलिटी है, संभावना है, उसको हम लोग रिस्क के नाम से इंडिकेट करते हैं। और उस जो हार्म है उसकी क्या सीवियरिटी है, वो कितना हमारे प्रोसेस के लिए ख़तरनाक है, उसको भी यहाँ पे असेस करने की जो प्रोबेबिलिटी होती है, संभावना होती है, उसी को हम लोग रिस्क के नाम से इंडिकेट करते हैं। लाइक अगर सिंपली अगर हम लोग इसके पहले जो ड्राइंग की प्रोसेस को ले रहे थे, अगर उसमें देखें तो वहाँ पे रिस्क क्या है, वहाँ पे रिस्क ये है कि हमारा प्रोडक्ट अगर ओवर ड्राई हो जाता है तो वो भी हमारे लिए नुकसानदेह है, और अगर हमारा प्रोडक्ट जल जाता है ड्राइंग की प्रोसेस के दौरान तो वो भी हमारे प्रोसेस का रिस्क होता है। तो इस तरीके से यहाँ पे जब भी हम लोग अपने रैंडमाइज एक्सपेरिमेंट करते हैं तो फिर हम लोग इस चीज़ को भी ध्यान रखते हैं कि हर एक एक्सपेरिमेंट में क्या हमारे रिस्क हैं उसको भी हम लोग यहाँ पे पता करते हैं, और उस जो रिस्क है उसको हम लोग ओवरकम करने का, उसके असेसमेंट की हम लोग यहाँ पे जो है कोशिश करते हैं। तो रिस्क असेसमेंट क्या होता है, रिस्क का आकलन क्या होता है, तो ये जो हमारा रिस्क असेसमेंट है वो क्या है, a systematic process of organising information to support the risk decision to be made within the risk management process. तो जो हमारी रिस्क मैनेजमेंट प्रोसेस है उसके अंदर हमारा जो रिस्क का डिसीजन है उसको जो लेने के लिए हमारी वो इंफॉर्मेशन जो कि हमारे उस रिस्क के डिसीजन को सपोर्ट करे, वही हमारा यहाँ पे जो रिस्क असेसमेंट है वो कहलाता है। उसी की जो सिस्टमेटिक प्रोसेस है उसको हम लोग रिस्क के नाम से इंडिकेट करते हैं। तो जब हम लोग अलग-अलग टेम्परेचर पे अपने प्रोडक्ट को अलग-अलग टाइम तक के लिए हीट करते हैं तो हमें हर एक जो हमारा एक्सपेरिमेंट है उसमें उसके क्या एडवांटेज हैं, क्या डिसएडवांटेज हैं, रिस्क हैं, वो हम आइडेंटिफाई कर लेते हैं। अगर हम लोग कम टेम्परेचर पे अपने प्रोडक्ट को हीट करेंगे तो प्रोडक्ट ख़राब तो हमारा उस प्लेस पे वो नहीं होगा, ओवर ड्राई नहीं होगा, बर्न नहीं होगा, लेकिन हमारा उस प्लेस पे जो टाइम है वो ज़्यादा लगेगा। लेकिन अगर हम लोग हाई टेम्परेचर पे अगर अपने प्रोडक्ट को ड्राई करेंगे तो क्या होगा, वहाँ पे रिस्क के चांसेस होंगे, वहाँ पे हमारे प्रोडक्ट के ख़राब होने के चांसेस होंगे। हो सकता है वो ओवर ड्राई हो जाए या हो सकता है वो सिंपली बर्न हो जाए। तो इस तरीके से जब हम लोग अपने डिज़ाइन को चूज़ करते हैं तो फिर हम लोग वो टेम्परेचर जिसके ऊपर हमारा प्रोडक्ट सबसे पहले ड्राई हो जाए और जो हमारा प्रोडक्ट है बिना ख़राब हुए सबसे पहले ड्राई हो जाए, वो हमारा सबसे बेहतरीन डिज़ाइन यहाँ पे होता है। और उसमें उसको यहाँ चूज़ करने में जो रिस्क असेसमेंट है वो एक काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो अगर हम लोग रिस्क असेसमेंट को देखें तो वो क्या है कि यहाँ पे हम लोग उसमें जो हजार्ड है उनको सबसे पहले उसका आइडेंटिफिकेशन करते हैं कि क्या-क्या खराबी हमारे प्रोडक्ट में हो सकती है, उसको सबसे पहले उसका आइडेंटिफिकेशन यहाँ पे करते हैं। और उसके बाद में वो जो हमारा यहाँ पे हजार्ड है उससे क्या रिस्क एसोसिएटेड हो सकते हैं, उससे हमारे प्रोडक्ट किस तरीके से ख़राब हो सकता है, उसकी एनालिसिस और उसका इवैल्यूएशन हम लोग इसमें इस प्लेस पे बेसिकली करते हैं। तो लाइक अगर मैं बात करता हूँ कि अगर एक और प्रोसेस को ले लेते हैं कि अगर हम लोग जो मिक्सिंग की प्रोसेस है वो कर रहे हैं तो उस कंडीशन में क्या है कि जब हम लोग हाई स्पीड पे अपने प्रोडक्ट को मिक्स करेंगे तो क्या होगा कि हमें अननेसेसरली अपने जो पार्टिकल्स हैं उसका साइज भी रिड्यूस होते हुए देखने को मिलेगा, जो कि रिक्वायर्ड नहीं है। और अगर हम लोग जो स्पीड है उसको लो रखेंगे तो क्या होगा, मिक्सिंग हमें इन इफ़िशियंट होते हुए देखने को प्राप्त होगी। तो उस कंडीशन में हमारी वो स्पीड जिस पे हमारे प्रोडक्ट का साइज भी छोटा ना हो और मिक्सिंग भी हमें जल्दी से और बेहतर होते हुए देखने को मिले, वो स्पीड हमारे लिए बेसिकली बेहतर होती है। तो सबसे पहले हम लोग क्या हमारे प्रोसेस को में हजार्ड हो सकते हैं, नुकसान हो सकते हैं, उसको आइडेंटिफाई करते हैं और उस जो हजार्ड है उससे क्या जो एसोसिएटेड रिस्क हमारे प्रोडक्ट में हो, हो सकते हैं उसकी जो एनालिसिस है और इवैल्यूएशन है वो हम लोग रिस्क असेसमेंट के प्रोसेस में करने का काम करते हैं। उसके बाद में जो हमारा यहाँ पे जो डिज़ाइन ऑफ एक्सपेरिमेंट का तीसरा टूल है जो कि प्रोसेस एनालिटिकल टेक्नोलॉजी पेट कहलाता है। अगर उसके बारे में बात करते हैं तो जब भी हम लोग अलग-अलग रैंडमाइज एक्सपेरिमेंट को परफॉर्म करते हैं और अपने रिस्क को वहाँ पे असेस करते हैं तो उसके बाद में जो प्रोडक्ट फॉर्म होता है उसमें क्या हमारे प्री डिफाइंड स्पेसिफिकेशन, हमारे जो गोल्स हैं वो अचीव हो रहे हैं कि नहीं हो रहे हैं और फाइनल प्रोडक्ट में क्वालिटी इंश्योर हो रही है, बिल्ट हो रही है कि नहीं हो रही है, उसको ही आइडेंटिफाई करना यहाँ पे हमारा प्रोसेस एनालिटिकल टेक्नोलॉजी पेट के नाम से उसको इंडिकेट करते हैं। तो अगर हम लोग सिंपली बात करते हैं तो जब भी हम लोग जो हमारी है मैन्युफैक्चरिंग की प्रोसेस वो करते हैं तो उसमें जो हमारी मैन्युफैक्चरिंग की प्रोसेस है उसकी जो डिज़ाइनिंग है, उसकी जो हमारी एनालिसिस है और उसकी प्रोसेस का जो हमारा कंट्रोलिंग है उसको हम लोग सिंपली टाइमली उसका जो मेज़रमेंट है वो यहाँ पे करते हैं कि जो हमारा रॉ मटेरियल हम लोग अपने प्रोसेस में यूज कर रहे हैं, इन प्रोसेस मटेरियल जो वहाँ पे बीच-बीच में फॉर्म हो रहे हैं और हमारी जो प्रोसेस हम लोग कर रहे हैं उसके जो क्रिटिकल क्वालिटी एट्रीब्यूट हैं वो उसको जो उसका हमारा यहाँ पे है मेज़रमेंट वो इसके अंतर्गत आता है और उसके साथ-साथ में हमारी जो परफॉर्मेंस है, प्रोसेस की परफॉर्मेंस है, उसका एट्रीब्यूट का भी जो हमारा मेज़रमेंट है वो इसके अंदर आता है और उससे फिर हम लोग आइडेंटिफाई करते हैं कि हमारा जो फाइनल प्रोडक्ट की क्वालिटी है उसके अंदर हमारे जो गोल्स थे, उद्देश्य थे, प्री डिफाइंड स्पेसिफिकेशन थे, वो इंश्योर हो रहे हैं कि नहीं हो रहे हैं, उसी को हम लोग इसमें प्रोसेस एनालिटिकल टेक्नोलॉजी में आइडेंटिफाई करने का काम करते हैं। तो अगर हम लोग आसान तरीके से बात करें तो अगर हम लोग सिंपली ड्राइंग की प्रोसेस को लें तो जब हम लोग ड्राइंग की प्रोसेस को वहाँ पे करते हैं तो उसका उसको हम लोग इस तरीके से डिज़ाइन करें, उसमें जो भी प्रोडक्ट फॉर्म हो रहे हैं उसकी जो हमारी एनालिसिस है वो हम लोग उस प्लेस पे बीच बीच में करते रहते हैं और प्रोसेस के जो पैरामीटर्स हैं उनको प्रॉपरली हम लोग इस तरीके से कंट्रोल करते हैं और बीच बीच में उसमें जो भी प्रोडक्ट बन रहा है उसका जो हमारा है मेज़रमेंट वो करते हैं कि हमारा जो रॉ मटेरियल है, इन प्रोसेस मटेरियल्स हैं या जो प्रोसेस है उसके जो क्रिटिकल क्वालिटी और जो हमारा है परफॉर्मेंस एट्रीब्यूट है वो फुलफिल हो रहे हैं कि नहीं हो रहे हैं और वो हमारा जो फाइनल प्रोडक्ट है उसमें जो हमें गोल चाहिए, रिक्वायरमेंट चाहिए, वो इंश्योर हो रही है कि नहीं हो रही है, उसी को इस्टेब्लिश करने का जो हमारा सिस्टम है उसको हम लोग प्रोसेस एनालिटिकल टेक्नोलॉजी के नाम से इंडिकेट करते हैं। तो अगर हमारा जो रॉ मटेरियल है अगर उसमें क्वालिटी नहीं होगी तो हमारे फाइनल प्रोडक्ट में क्वालिटी बिल्ड नहीं होगी। हमारे जो इन प्रोसेस मटेरियल्स हैं अगर वो अच्छे नहीं बनेंगे, लाइक अगर हम लोग मिक्सिंग कर रहे हैं तो जो ब्लेंड उसके बाद में फॉर्म होता है उसको हम लोग इन प्रोसेस मटेरियल बोलते हैं। ग्रेनुलेशन कर रहे हैं तो जो ग्रेन्यूल्स फॉर्म होते हैं वो हमारे इन प्रोसेस जो मटेरियल्स हैं वो यहाँ पे होते हैं। अगर हम लोग ड्राइंग कर रहे हैं तो जो ड्राई प्रोडक्ट फॉर्म हो रहा है वो हमारा इन प्रोसेस जो मटेरियल है वो यहाँ पे है। तो अगर इन प्रोसेस मटेरियल भी अगर प्रॉपरली नहीं होगा, उसके अंदर क्वालिटी नहीं होगी, तो हमारे फाइनल प्रोडक्ट में हमें क्वालिटी इंश्योर होते हुए देखने को प्राप्त नहीं होगी। और हमारी जो प्रोसेस है जो कि हम लोग अपने प्रोडक्ट को बनाने के लिए यूज़ कर रहे हैं, अगर उसके अंदर भी क्वालिटी नहीं होगी, वो उसका भी जो परफॉर्मेंस है वो अगर बेहतर नहीं होगा तो हमारे फाइनल प्रोडक्ट में जो हमारे गोल हैं वो हमें इंश्योर होते हुए देखने को प्राप्त नहीं होंगे। तो बीच-बीच में इसका जो मेज़रमेंट है कि हमारे प्रोडक्ट के अंदर क्वालिटी गोल्स अचीव हो रहे हैं कि नहीं हो रहे हैं, वो भी हमारा यहाँ पे काफ़ी इम्पॉर्टेंट होता है जो हमारा Quality By Design है उसमें। और इसको हम लोग प्रोसेस एनालिटिकल टेक्नोलॉजी पेट के थ्रू हम लोग एनालाइज करने का काम करते हैं। तो I think so जो हमारा Quality By Design है उसके टूल्स आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गए होंगे। अगर अभी भी कहीं कोई कन्फ्यूज़न है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। इस टॉपिक का पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और ऐसे ही वीडियोज़ को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और हमारे ऐप को भी इंस्टॉल करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you.